नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। बड़ी खबर आ रही है Bihar से, जहां पर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव का तबादला कर दिया गया है। दो महीने के भीतर ये दूसरा तबादला है जो किया गया है। पिछले प्रधान सचिव संजय कुमार को 20 मई का जो, जो है उनका तबादला किया गया था और उनकी जगह पर जो है नए प्रधान सचिव जो है बनाए गए थे कुमावत। और उसके बाद लगातार ये कहा जा रहा था कि Bihar में कोरोना संकट से निपटने के लिए नीतीश कुमार ने ये एक बड़ा कदम लिया है, लेकिन स्थिति बद से बदतर होती चली गई। लगातार मामले जो हैं वो बढ़ते चले गए। इन तमाम चीज़ों के बीच में बीते शनिवार को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक हुई थी और इस बैठक के ठीक पहले उनकी समीक्षा बैठक हुई थी कोरोना को लेकर के Bihar के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे हैं उनके तरफ से, और उसमें उन्होंने कुमावत के बारे में शिकायत की थी। उदय सिंह जो कुमावत हैं उनकी शिकायत करते हुए ये कहा गया था कि वो जो हैं विभाग की मंत्री की बात नहीं सुनते हैं और जिस तरीके से जांच में तेजी आनी चाहिए वो तेजी नहीं आ रही थी, जिसके बाद नीतीश कुमार सिरे से उखड़ गए थे। गुस्से में नीतीश कुमार ने इजहार करते हुए तक कह दिया था कि अगर Bihar में स्थिति में सुधार नहीं हुआ तो इसका खामियाजा भुगतने के लिए तैयार रहिए, कार्रवाई हो सकती है, ये भी नीतीश कुमार ने कहा था। और साथ ही इस बात के भी आदेश दिए थे कि किसी कीमत पर Bihar में तीस हजार लोगों की जांच प्रतिदिन होनी चाहिए। अगर दिल्ली में जांच हो सकती है तो Bihar में जांच क्यों नहीं हो सकती है। जो भी रिसोर्सेज चाहिए वो तमाम चीज़ें हों। और जिस तरीके से सरकार की भत पिट रही थी उसके बाद ये एक बड़ा फैसला जो है सरकार की तरफ से लिया गया है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि कौन है जिन्हें स्वास्थ्य विभाग की नई जिम्मेवारी दी गई है। तो pratyay amrit हैं, जो कि अभी से इसके पहले जो Bihar बिजली बोर्ड है उसके एमडी भी रह चुके हैं और साथ ही आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव हैं, उनको ये नई जिम्मेदारी दी गई है। जानकारी के मुताबिक pratyay amrit जो है अब वो स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव होंगे। और अब सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती है Bihar में कोरोना के भयावह होते आंकड़े को रोकना, क्योंकि आंकड़ा चालीस हजार के पार जा चुका है और पिछले पंद्रह दिनों में सबसे ज्यादा संक्रमण के मामले सामने आए हैं। राजधानी patna लगातार एक के बाद एक हर दिन नया रिकॉर्ड बना रहा है और इन तमाम चीज़ों के बीच में अब सरकार का ये बड़ा कदम, जब स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव को सरकार ने उनका ट्रांसफर कर दिया है और नई जिम्मेदारी दे दी गई है। तो ऐसे में बड़ी खबर आ रही है Bihar से, जहां पर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव का तबादला हो गया है और उनकी जगह नई जिम्मेदारी दी गई है pratyay amrit को। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।